हेलो दोस्तों SPAclasses1 में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। मैं आज आपको संधि के बारे में, हिंदी व्याकरण के बारे में बता रहा हूँ। संधि का अर्थ होता क्या है, देखिए हमने यहाँ लिखा है संधि। संधि का अर्थ जोड़ होता है, जोड़ को संधि कहते हैं। इसका शाब्दिक अर्थ है मेल, यानी निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। दो निकटवर्ती दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो उसमें परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। अब देखिए संधि और समास में अंतर हम बता रहे हैं। समास शब्दों के मेल को कहते हैं, संधि वर्णों के मेल या ध्वनियों के मेल को कहते हैं। संधि किसे कहते हैं? वर्णों या ध्वनियों के मेल को कहते हैं। अब देखिए संधि के प्रकार कितने होते हैं। संधि का भाग, संधि तीन प्रकार की होती है। भाग या प्रकार दोनों एक ही है। संधि तीन प्रकार की होती है। पहली संधि क्या है? स्वर संधि है। दूसरी व्यंजन संधि है। तीसरी विसर्ग संधि है। तो स्वर संधि स्वरों के मिलने से बनती है। व्यंजन संधि व्यंजियों व्यंजनों और स्वरों के मिलने से बनती है। विसर्ग में अह आह से मिलकर बनती है। तो ये व्यंजन और विसर्ग हम दूसरे क्लास में पढ़ेंगे। आज हम स्वर संधि के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए स्वर संधि क्या है और कितने प्रकार की स्वर संधि होती है। तो स्वर संधि के प्रकार देखिए अब हम आगे बता रहे हैं। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है स्वर संधि के प्रकार। स्वर संधि पांच प्रकार की होती है। तो पहला क्या है, स्वर संधि में पांच प्रकार की होती है। पांचों का नाम हम बता दे रहे हैं। पहला है दीर्घ संधि, दूसरा है गुण संधि, तीसरा है वृद्धि संधि, चौथी है यण संधि, पांचवी है अयादि संधि। तो आज हम अभी तत्काल में हम तत्काल में हम दीर्घ संधि के बारे में पढ़ रहे हैं। दीर्घ संधि क्या है? दीर्घ का मतलब दोस्तों बड़ा होता है। बड़ा क्या होता है? जब दो शब्दों के मिलने से कोई बड़ा मेल बनता है या बड़ा उच्चारण होता है या बड़ी मात्रा का उल्लेख होता है तो उसे दीर्घ संधि कहते हैं। अब देखिए दीर्घ संधि में दोस्तों आ आ इ ई उ ऊ के साथ यही स्वर अ आ इ ई उ ऊ आए तो ये बड़ा आ बड़ी ई बड़ा ऊ बनता है। तो जब बड़ा आ बड़ी ई बड़ा ऊ बनता है तो वहाँ पे दीर्घ संधि होती है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है जब दो स्वर मिल जाए तो बड़ा स्वर का उच्चारण करता है तो दीर्घ संधि होती है। जब दो स्वर मिलते हैं जैसे आ और आ मिले तो बड़ा आ बन गया, तो यहाँ पे दीर्घ संधि होती है। दीर्घ का मतलब विशाल, बड़ा। अब देखिए जो इसके उदाहरण हैं, जैसे यहाँ धर्मार्थ है, स्वार्थी है, विद्यालय है, देवागमन है, गिरीश है, परीक्षा है, योगीश्वर है और महात्मा एवं सत्याग्रह, इतने हैं। तो हैं तो बहुत ज़्यादा, लेकिन मैं आपको इसका थोड़ा-थोड़ा उदाहरण बता रहा हूँ, आप खुद समझ जाइएगा। जैसे स्वार्थी में है स्वधन अर्थी, स्व के साथ अ मिला हुआ है प्लस अर्थी मिल गया तो यहाँ स्वार्थी हो गया, बड़े आ का उच्चारण कर दिया। विद्याधन आलय, बड़े आ से बड़ा आ मिला है तो विद्यालय बना है। देव, देवागमन में देवधन आगमन है तो देवधन आगमन में देवागमन हो जा रहा है, बड़े का उच्चारण कर रहा है। गिरीश में गिरधन ईश है तो आ के साथ ई मिल जा रहा है तो बड़ी ई बन जा रही है। परीक्षा में परिधन इच्छा है, परिधन इच्छा बराबर परीक्षा है, बड़ी ई बन जा रही है। योगेश्वर, योगीश्वर में योगधन ईश्वर बराबर योगीश्वर है और महात्मा में महाधन आत्मा बराबर महात्मा है। इस प्रकार से मित्रों देखेंगे ये दीर्घ संधि बनती गई है। तो दीर्घ संधि का मतलब बड़ी संधि हो गया। अब हम दूसरी संधि के बारे में बता रहे हैं। पहले तो दीर्घ संधि हो गई। देखिए दोस्तों, यहाँ दूसरी संधि गुण संधि है। गुण संधि के बारे में बता रहे हैं। हमने यहाँ संकेत लिख दिया है, संकेत यहाँ लिखा हुआ है, जैसे ए की मात्रा और ओ की मात्रा का उच्चारण करे। यहाँ पर वर्ण लिखा हुआ है, वर्ण में आ और आ के साथ ई, ई, उ, उ से बनने वाले शब्द, यानी आ, आ, ई, ई, उ, उ, जब एक दूसरे से मेल करते हैं तो बनने वाले शब्द ए बनता है, ओ बनता है और अर बनता है। तो यहाँ देखिए ओ की मात्रा और ए की मात्रा हमने लिख दिया है। जिस वर्ण में ए, ओ और अर की मात्रा आए वह क्या है, गुण संधि है। अब देखिए गुण संधि के कुछ उदाहरण हमने लिखे हैं। नरेंद्र, सुरेंद्र, नरेश, हितोपदेश, परोपकार, देवर्षि, महर्षि, सप्तर्षि। नरेंद्र में देखिए एक ही मात्रा लगा है, सुरेंद्र में एक ही मात्रा, नरेश में एक ही मात्रा, हितोपदेश में ओ की मात्रा यहाँ बीच में तो है, परोपकार में ओ की मात्रा है, देवर्ष में उड़ौआ रा अर हो गया है, महर्षि में उड़ौआ रा हो गया है, सप्तर्षि में उड़ौआ रा हो गया है। आप ये भी समझ लीजिए, जहाँ बीच में ए ओ अर आए तो गुण संधि होता है, ए ओ और अर आए तो गुण संधि होता है। जैसे नर धन ईश बराबर नरेश, यहाँ मिल करके आ और ई मिल करके ए बने हुए हैं, तो ये नरेश है। अब देखिए हम तीसरी संधि के बारे में बता रहे हैं दोस्तों। तीसरी वृद्धि संधि है। वृद्धि का मतलब भी बूढ़ी। तो देखिए यहाँ पर वृद्धि में दिया हुआ है आय की मात्रा, औ की मात्रा। तो ये बनता कैसे है? आ और आ मिलकर के, आ और आ से अगर ए और ए मिले या ओ मिले तो औ बनता है और ए बनता है। देखिए ए ऐ ओ औ आए तो ऐसे ए औ बनाता है तो वृद्धि संधि या बड़ी संधि होती है। वृद्धि का मतलब बड़ी या बूढ़ी संधि हो गई, तो यहाँ बड़ी या बूढ़ी संधि बनती है। तो इनके उदाहरण हैं, देखिए यहाँ एग्जाम्पल लिखा हुआ है, एग्जाम्पल को देखते रहिए। देखिए दोस्तों एग्जाम्पल में क्या लिखा है, एकाएक, सदैव, बंधैव, दंतौष्ठ, महौज और महौषधि। देखिए महौषधि का संधि विच्छेद महाधन औषधि है, तो महौषधि हो गया। तो यहाँ देखिए बीच में ऐ की मात्रा है, बीच में ऐ की मात्रा, बीच में ऐ की मात्रा। इसके पहले हमने जो बताया वृद्धि संधि में, इसके पहले जो हमने बताया वह गुण संधि थी। गुण संधि में ए और ओ की मात्रा बन रही थी, वृद्धि संधि में ऐ और औ की मात्रा बन जा रही है। तो इस प्रकार से ऐ और औ की मात्रा बन जा रही है। तो यहाँ पर देखेंगे इन उदाहरणों से स्पष्ट है कि बीच में ऐ और औ आए तो वृद्धि संधि होती है, और बड़ा मिल जाए तो दीर्घ संधि होती है, और ए और ओ आ जाए तो यण संधि होती है, गुण, गुण संधि होती है, सॉरी यण संधि नहीं गुण संधि होती है। अब इसके बाद हम अगली संधि के बारे में बता रहे हैं। देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है यण संधि, यण संधि जो चौथी संधि के बारे में हम आपको बता रहे हैं। यहाँ ई बड़ी ई उ बड़ा उ री के बाद आ ई उ ए ऐ ओ औ आए तो य र व, य य व र के कोई शब्द अधूरा शब्द आए तो यण संधि होती है। तो जब यहाँ स्वर में ई ई और उ उ री के बाद आ ई ए ओ आए तो वह बीच में य र व में बदल जाता है। तो य र व में कोई भी शब्द अगर जुड़ता है तो एक लंगड़ा शब्द बनता है जो अधूरा होता है। तो जो अधूरा होता है जैसे अत्यधिक, इसमें देखिए ता लंगड़ा है या अधूरा है, उपर्युक्त, इत्यादि, न्यून, संख्यात्मक, अन्वेषण, अत्याचार, अंजलि। तो ये क्या है? यण संधि है। यण संधि में यही पहचान यही पहचान है कि बीच में आधा लंगड़ा कोई शब्द आ जाता है। क्या आता है? आधा लंगड़ा या अधूरा शब्द आ जाता है। तो जैसे आधा त है, आधा त है, उड़ौआ र है, आधा न है, आधा ख है, आधा न है, ता है, आधा न है। तो ये शब्द क्या है? जैसे अंजलि हुआ, न्यून हुआ, अत्याचार हुआ। तो देखिए यहाँ संधि विच्छेद एक हमने किया है। अतिधन चार बराबर अत्याचार अतिधन आचार बराबर अत्याचार। तो देखिए त के बाद आ जुड़ा है, त में आ है, आ के बाद बड़ा आ जुड़ा है, अति ई है, इसमें ई के बाद बड़ा आ जुड़ा है तो आधा ता यहाँ बन गया है और या पूरा बन गया है। तो जब ये शब्दों का मेल होता है तो या व र, यही जो बीच के अक्षर बनते हैं, जैसे इत्यादि में यहाँ या हो गया, अत्याधिक में या हो गया, उपर्युक्त में या हो गया, न्यून में या हो गया, संख्यात्मक में या हो गया, अन्वेषण में देखिए वाह हो गया, अत्याचार में या हो गया, अंजलि में हो गया। इस प्रकार से यह यण संधि बनती है। अतिधन चार से अत्याचार होता है, अतिधन आचार से अत्याचार होता है। अब देखिए हम अंतिम संधि के बारे में बता रहे हैं, जो स्वर संधि की अंतिम संधि है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ अयाद संधि है। अयाद, अयाद में बीच में ए, ऐ, ओ, औ बन जाता है। ए, ऐ, ओ, औ के साथ आ, ई, उ, ई आए तो अय, अव, अवि बने तो वहाँ पर क्या होता है? अयाद संधि होती है। जैसे नयन या बना हुआ है आय, नयन, ने धन अन बराबर नयन है। ने, ने में देखिए ए की मात्रा है, फिर आ उससे जुड़ा हुआ है तो यहाँ नयन हो गया। जैसे नायक, नायक है, यहाँ या हो गया। नायिका, देखिए यहाँ आयिका, नायिका में ई आ या वी जुड़ा हुआ है। भावन, पावक, वक हो गया है, अव हो गया, भावुक और भवन, गायक, पावन, ये शब्द जो बने हुए हैं गायक, पावन, तो ये अयाद संधि के उदाहरण हैं। इसमें ऐ ओ औ बदल जाता है तो ये ऐ औ किसमें बदल जाता है? अय अव भवि में बदल जाता है, अवि में। तो जैसे ने धन अन या बन गया यहाँ पे, नायक, ना धन आयक बराबर, देखिए यहाँ पर या हो गया है। नायिका, नाय धन आयिका बराबर इका, देखिए यहाँ ई जुड़ा हुआ है। इस प्रकार से संधियाँ होती हैं। अब ये पांच संधियाँ जो थी स्वर संधि की, दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, गुण संधि और अयाद संधि, जिनके बारे में हमने आपको पहचान बता दिया है। अब इससे आप पहचान जान सकते हैं और इसका संधि विच्छेद भी कर सकते हैं। अगर नहीं समझ में आया है संधि विच्छेद तो अगले बार कमेंट कीजिए या किसी क्लास में कमेंट कीजिए, हम आपको संधि विच्छेद के बारे में भी विधिवत बता देंगे। इस तरीके से आपको यह पसंद आ रहा है हमारा वीडियो तो इसको लाइक एवं शेयर करते रहिए और अपने दोस्तों में हमारे ज्ञान को बढ़ाने के, बांटने की कोशिश करते रहिए। हम आपको तमाम तरीके के प्रश्न और ज्ञान सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, आप हमारे चैनल को देखिए, लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए और कराइए, तभी लोग इसका फ़ायदा उठा पाएंगे। और लाइक सब्सक्राइब जब जितना अधिक होगा, हमारे भी हौसले उतने बढ़ेंगे। हम आपको अच्छे अच्छे जनरल नॉलेज, हिंदी, सामान्य ज्ञान, गणित और रीजनिंग के प्रश्नों को लाएंगे। आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।